मेरा YouTube चैनल DEFENCE93 में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज जो क्लासेस है वो math का शुरुआती भाग, जिसको कहते हैं हम लोग नंबर, है ना। क्योंकि देखिए जब तक हम नंबर के बारे में जानेंगे नहीं तब तक math हम नहीं जान पाएंगे। आज Ssc gd से रिलेटेड जितनी भी तरह का को जो होगा math से रिलेटेड हर एक टॉपिक आपको क्लियर कराऊंगा, ठीक है बच्चे। आप लोग हैदर जोश के अनुसार आप पूरा तैयार रहें और मैं आज से क्लासेस, अ, लेना स्टार्ट कर दूंगा, वीडियोस आपको डालना स्टार्ट कर दूंगा कि math का और रीजनिंग का प्रॉपर मिलेगा। आज सिर्फ math का दूंगा क्योंकि आज टाइम नहीं मिल पाया है, बनेगा वीडियोस math का मैं दे पाऊंगा। आज मैं number system ऐसा दूंगा जो 100% आपको कहीं ना कहीं कोई भी क्वेश्चंस अगर आपसे पूछा जाए तो आप 100% जानोगे। और बहुत ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो आप अगर जान भी रहोगे तो भी लगेगा कि यार मैं पहली बार जाना हूँ। बच्चे number system एक ऐसा वर्ड है ना जिसको जब तक हम अच्छे से नहीं जानेंगे तब तक math का कोई भी पोर्शंस को हम नहीं देख सकते हैं, ठीक है बच्चे। क्योंकि बहुत सारे पॉइंट आता है, इंटीजर्स नंबर आता है, होल नंबर आता है, आपको पता होगा कि इवन नंबर आता है ना, ऑड नंबर आता है, अ, नेचुरल नंबर आता है। ये सारी नंबरिंग, नंबरिंग में बहुत सारे रूल रेगुलेशंस है, क्योंकि जब तक हम नहीं जानेंगे तब तक हमको क्लियर नहीं होगा, है ना। तो बच्चे आज मैं आपको बताने वाला हूं, तो प्लीज़ यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे आने वाली सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बच्चे मैं आज जो देने वाला हूं आपका, आपको कि दो चीज़ों पे बात करूंगा। सबसे पहले बच्चे नंबर के बारे में। नंबर क्या है? नंबर को कहते हैं संख्या, है ना बच्चे। संख्या सिस्टम को कहते हैं पद्धति, है ना बच्चे, पद्धति। number system कहते हैं संख्या पद्धति को। संख्या है क्या? तो संख्या कहते हैं कि जिस वस्तु या किसी जगह को हम लोग जिससे मतलब हम लोग ज्ञात करते हैं, है ना बच्चे, जिससे हम लोग ज्ञात कर सकते हैं किसी संख्या को या तो किसी वस्तु को हम लोग जिससे ज्ञात कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक भालू है, एक भालू है, एक भालू, एक भालू। बच्चे कितने भालू हैं तो इसको कित-, कैसे ज्ञात करेंगे? कितने? चार भालू हैं। क्या बोलेंगे? चार भालू हैं। तो ये चार भालू जो हुआ, चार जो नंबर कहलाएगा बच्चे, ये तो ध्यान रखोगे, ठीक है बच्चे। ये आपको धीरे धीरे कोई भी वर्ड्स को अगर आप हम लोग जानेंगे तो ये सारी चीज को सीखेंगे, ठीक है बच्चे। इसमें नंबर को हम लोग संख्या कहते हैं बच्चे। अब दूसरा पॉइंट इसमें आता है बच्चे नंबरिंग। बच्चे ध्यान रखोगे नंबरिंग क्या है? नंबरिंग को कहते हैं संख्यांक। ध्यान रखोगे संख्यांक कहते हैं बच्चे। संख्यांक क्या होता है? वीडियो को प्लीज लाइक करते जाना। संख्यांक है क्या? तो जिस किसी वस्तु या कि कोई, अ, ऐसा सामान जिसको हम लोग ज्ञात करते हैं, ठीक है ना, ज्ञात मतलब जिससे हम लोग निरूपित करते हैं, संकेत करते हैं, जिसको हम लोग, अ, डिनोटेड करते हैं, इसी को नंबरिंग कहते हैं। जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पांच, इस तरीके से हम लोग नंबरिंग करते हैं। क्या होगा बच्चे, अभी मैं बोला नंबरिंग, तो नंबरिंग एक, दो, तीन, चार, ये क्या है, नंबरिंग कर रहे हैं, किसी से डिनोट कर रहे हैं ना कि ये कितने हैं, चार है, तो हम लोग लिख के डिनोट कर रहे हैं, तो ये नंबरिंग हो गया बच्चे, जिससे हम लोग डिनोटेड करते हैं, संकेत करते हैं कि ये चार बच्चे, पांच बच्चे, छह बच्चे, तो नंबरिंग कहते हैं संख्यांक को, संख्यांक को हम लोग नंबरिंग कहते हैं और नंबर को हम लोग संख्या कहते हैं। संख्या जिसे हम लोग किसी को ज्ञात करते हैं, जैसे कि हम लोग कोई संख्या, जैसे हम लोग बोले ना कि यहाँ पे बहुत सारे मिठाई है ना, बहुत सारे मिठाई है, लेकिन कितने सारे हैं, बहुत सारे मिठाई, लेकिन कितने सारे हैं, तो कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, चार है, पांच है, है ना बच्चे। तो इस तरीके से हम लोग डिनोट करेंगे। हम लोग को संख्या और संख्या में डिफरेंस नजर आ गया होगा। संख्या कहते हैं जिसे हम लोग, जिसे हम लोग कहते हैं चार, पांच संख्या, छह संख्या, लेकिन डिनोट किसे करते हैं, तो डिनोट को नंबरिंग कहते हैं, संख्या कहते हैं बच्चे। अब नेक्स्ट पॉइंट आपका आता है कि इसमें आता है प्राकृतिक संख्या, है ना बच्चे, आप सुने होंगे प्राकृतिक संख्या, जिसको हम लोग कहते हैं नेचुरल, है ना बच्चे, नेचुरल नंबर। दूसरा पॉइंट आपका आता है बच्चा पूर्ण संख्या, बच्चे पूर्ण संख्या जिसको कहते हैं होल नंबर, है ना बच्चे, होल नंबर। अब एक चीज हम लोग ध्यान रखेंगे कि क्या डिफरेंस है एक नेचुरल नंबर में और एक होल नंबर में। पहले हम लोग समझेंगे, हर एक टॉपिक को क्लियर करते जाएंगे, क्योंकि जब तक हम क्लियर नहीं करेंगे कोई भी क्वेश्चंस को हम लोग आधा आधा अधूरा करके छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि जब तक हमें नॉलेज नहीं होगा किसी भी टॉपिक। बच्चे प्राकृतिक संख्या और पूर्ण संख्या में क्या डिफरेंस है, नेचुरल नंबर और होल नंबर में पहले जानेंगे। देखिए नेचुरल नंबर कहते हैं जितनी भी संख्या हो जिसे हम लोग काउंट कर सके, जिसे हमें काउंट कर, करने में जितने कोई भी संख्या को काउंट करना हो तो हम लोग नेचुरल नंबर का डिनोट करते हैं, सिर्फ जीरो को छोड़ के, क्योंकि जीरो हम लोग काउंट नहीं करते, जीरो मतलब कुछ भी नहीं है। लेकिन यदि एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पांच हो, तो हम लोग ये क्या हो गया, काउंट कर देते हैं, एक है, दो है, तीन है, चार है और पांच, बहुत सारे इन्फिनाइट तक है, डॉट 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 इन्फिनाइट तक बच्चे, है ना। तो ये नेचुरल नंबर में आता है। प्राकृतिक संख्या में सिर्फ जीरो नहीं होता, सिर्फ जीरो को हम लोग काउंट नहीं करते हैं, लेकिन जितने भी काउंटिंग नंबर होता है ये सारी प्राकृतिक संख्या होती है। आप ध्यान रखोगे कि जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं है। क्लियर हो गया। यहां होल नंबर, होल नंबर में सिर्फ क्या होगा, जीरो से भी कनेक्ट हो जाएगा। होल नंबर और प्राकृतिक संख्या में क्या डिफरेंस होगा, तो यही कहेंगे कि इसमें जीरो पूर्णांक संख्या जो होता है वो जीरो से स्टार्ट होता है और प्राकृतिक संख्या जीरो नहीं होता। मतलब दोनों में यही डिफरेंस है कि होल नंबर और डिफरेंस नंबर। होल नंबर नहीं होता सभी होल, होल मतलब क्या, जीरो सभी से कंप्लीट, जितना भी टोटल इन्फिनाइट तक है ये, इससे एक पॉइंट बन सकता है। क्या बन सकता है कि पूर्णांक, पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या होती है, पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या होती है, लेकिन प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या होती है, होती है सभी है, लेकिन ज़ीरो को छोड़ के, सिर्फ ज़ीरो को छोड़ के। ये दोनों आप दोनों इक्वल हैं, लेकिन क्या डिफरेंस है कि प्राकृतिक संख्या में ज़ीरो कनेक्ट नहीं होता है, प्राकृतिक संख्या में ज़ीरो नहीं होता, लेकिन पूर्ण संख्या में ज़ीरो से स्टार्ट होता है। होल नंबर में सारा होल सम कंप्लीट हो जाएगा बच्चे, ठीक है, होल के साथ कंप्लीट होल है ना, और नेचुरल नंबर में ज़ीरो से स्टार्ट नहीं होगा। ये दोनों में आप डिफरेंस समझे होंगे। क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है बच्चे कि बताइए ज़ीरो प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या होती है, प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या होती है, नहीं होती है ज़ीरो को छोड़ के। अगर ज़ीरो ना हो तो होती है, लेकिन ये क्वेश्चन अगर पूछ जाए कि पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या होती है तो हाँ होती है, क्योंकि पूर्ण संख्या में जितने भी नंबर आते हैं वो प्राकृतिक संख्या में आते हैं। क्लियर है बच्चे? आपको ये दो चीज जो डिनोटेड था, जो नेचुरल नंबर और आपका होल नंबर, ये दोनों चीज को मैं क्लियरिफाई कर दिया। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट, अब आते हैं पूर्णांक संख्या बच्चे, जिसको कहते हैं इंटीजर्स। क्लियर है ना? पूर्णांक संख्या कहते हैं इंटीजर्स नंबर, है ना, इसको पहले मिटा लेते हैं। इंटीजर्स नंबर, पूर्णांक संख्या, पूर्णांक संख्या क्या होता है पहले समझेंगे, ठीक है। पूर्णांक संख्या जिसको हम लोग कहते हैं इंटीजर नंबर। बच्चे शुद्धि और अशुद्धि में मत जाएँ, नॉलेज पे जाएँ। आप लोग बार बार बोलते हैं कि सर आपने ये किया, शुद्ध अशुद्ध में करेक्ट इनकरेक्ट में स्पेलिंग में ना जाएँ, क्योंकि नॉलेज पे जाएँ। अब पूर्णांक संख्या किसे कहते हैं? पूर्णांक संख्या वैसी संख्या जिसमें धनावे धन संख्या भी हो और ऋण संख्या भी हो और ज़ीरो भी, तीनों का समावेश हो। मतलब इसमें काउंटिंग तीनों में हो, ज़ीरो भी नेगेटिव भी हो, पॉजिटिव भी हो और ज़ीरो से भी स्टार्ट हो। जैसे एक लाइन ले लेते बच्चे, है ना, एक लाइन लेते बच्चे, एक लाइन ले लेते बच्चे, ये लाइन ले लिया मैंने। लाइन में क्या क्या हम लोग देखा कि एक यहाँ पे संख्या है वो ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है ना बच्चे, यहाँ पे जाएगा माइनस वन, यहाँ पे जाएगा minus two, minus three, minus four, minus five, लेकिन इधर क्या आएगा एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब क्या हो गया सब पॉजिटिव में बचे, है ना। इधर हम लोग को पता है कि ज़ीरो से स्टार्ट होगा, इधर आएगा तो नेगेटिव हो जाएगा और इधर जाएगा तो पॉजिटिव आएगा। मतलब यदि बाएँ दाएँ तरफ जाएगा, यदि इसके दाएँ तरफ जाएगा तो पॉजिटिव होगा, कोई संख्या ज़ीरो पे खड़ा है कोई आदमी, तो अगर दाएँ तरफ पॉजिटिव होगा और बाएँ तरफ क्या होगा बच्चे, बाएँ तरफ आपका नेगेटिविटी होगा, ठीक है, नेगेटिव होगा। तो ये सारी चीजें हम लोग जानेंगे। तो ये सारी हो क्या हो जाएगा आपका, तो इंटीजर नंबर हो गया टोटल। जिस संख्या में, जिस नंबर में तीनों चीजों का समावेश हो, तीनों मतलब क्या, नेगेटिव भी है, पॉजिटिव भी हो, ज़ीरो भी हो, तो ये सभी को क्या कहेंगे हम लोग, पूर्णांक संख्या कहते हैं, इंटीजर नंबर कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं बच्चे प्रेमे नंबर, प्रेमे संख्या ना, परिमेय संख्या जो हम लोग कहते हैं, परिमेय संख्या बच्चे ध्यान रखोगे बच्चे, परिमेय संख्या को हम लोग कहते हैं रेशनल नंबर, है ना बच्चे, रेशनल नंबर। ध्यान रखोगे इंग्लिश में भी और हिंदी में बहुत चीज समझाते जा रहे हैं। परिमेय संख्या कहते हैं वैसी संख्या जिसे p by Q के रूप में लिखा जाए, जिसे p by Q के रूप में लिखा जाए, ध्यान रखोगे p by Q के रूप में लिखा जाए। वैसी संख्या जिसे हम बट्टे के रूप में लिख सके। बट्टा मतलब क्या, एक ये जो हम लोग का होता है अपॉन, है ना, अनुपात। जैसे एक बटा दो, तीन बटा दो, चार बटा छः, दो बटा तीन, नौ बटा दो, इस तरीके से अगर हम लोग जिस संख्या को p by Q के रूप में लिख सकते हैं वैसी संख्या आपका रेस-, रेशनल नंबर कहलाता है या परिमेय संख्या कहलाता है, ठीक है। अब क्या होता है, इसमें एक रूल रेगुलेशन है कि जो नीचे वाली संख्या होती है तो q not equal to zero. बच्चे अगर नीचे वाली संख्या जीरो होती है तो आपको पता होना चाहिए क्या हो जाएगा ये, है ना। कोई भी संख्या अगर नीचे हो तो यह परिभाषित होती है ना, इन्फिनाइट हो जाती है। तो ये कभी भी याद रखेंगे, रेशनल नंबर वैसी संख्या को कहेंगे जिसे p by Q के रूप में लिखा जाए, जिसे p by Q के रूप में लिखा जाए, जैसे अनुपात के रूप में लिखा जाए, वन बाई दो, तीन बटा दो, चार बटा छः, पाँच बटा छः, नौ, नाइन बटा टू, ये नेगेटिव भी होता है, कोई दिक्कत नहीं, ये नेगेटिव भी होता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिसे हम लोग बट्टे के रूप में लिख सके। और q not equal to zero, मतलब नीचे की संख्या जो होगा वो जीरो नहीं होगा, वो जीरो नहीं होगा। अब हम लोग ध्यान रखेंगे आगे पॉइंट बच्चे, ठीक है। अपरिमेय संख्या क्या है, तो अपरिमेय जैसे कहते हैं हम लोग रेशनल नंबर बच्चे, आप ध्यान रखोगे रेशनल नंबर। अब इसे बच्चे क्या कहेंगे, अपरिमेय संख्या वैसी संख्या को कहेंगे जिन संख्या को p by Q के रूप में नहीं लिखा जाए, जैसे p by Q के रूप में नहीं लिख सकते हैं, वैसी संख्या को हम लोग अपरिमेय संख्या कहते हैं। जैसे कि root five, root six, root seven, root nine, ठीक है, माइनस में भी हो सकता है, minus root seven, minus root five, इस तरीके से ऐसी संख्या जो p by Q के रूप में नहीं लिखा जा सके, रूट के अंदर हो, रूट के अंदर। अगर हम ऐसे नॉर्मल लिखेंगे नाइन तो क्या ये नहीं परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है, कैसे, इसके नीचे कुछ नहीं तो वन है, है ना, तो ये परिमेय संख्या, लेकिन रूट के अंदर क्या है, नहीं दे सकते, कोई भी संख्या के बाट इसके डिवाइडेड में वन नहीं दे सकते, ध्यान रखोगे। आप परिमेय संख्या इसकी वैल्यू घटती है बढ़ती है, रूट के अंदर हम लोग को पता है कि रूट के अंदर जो वैल्यू होती है वो कुछ भी वैल्यू आ सकती है, इसका अगर हम तोड़ेंगे तो पॉइंट पॉइंट में चला जा सकता है, है ना, तो नीचे कोई भी संख्या, तो रूट वाली जितनी संख्या होगी ये सारी अपरिमेय संख्या होगी, ठीक बच्चे। अपरिमेय संख्या में एक चीज आप ध्यान रखोगे, अपरिमेय संख्या में क्या चीज ध्यान रखना है कि पाई जो होता है बच्चे, पाई हमारा अपरिमेय संख्या क्या है, पाई तो हम लोग जानते होंगे पाई का वैल्यू, तो पाई जो होता है वो अपरिमेय संख्या बच्चे, ठीक है। यहां पे एक क्वेश्चन आता है कि क्या पाई परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या। पाई जो है अपरिमेय संख्या है, लेकिन पाई का जो वैल्यू होता है बाईस बटा सात, ये हमारा परिमेय संख्या रेशनल नंबर होता है। मतलब यदि पाई की बात करें तो ये अपरिमेय संख्या रेशनल नंबर होगा, और अगर पाई का वैल्यू की बात करें मान का, तो ये हमारा रेशनल नंबर होगा, परिमेय संख्या होगा, ठीक है। ये हमारा मेन पॉइंट था जो हमें याद करना था, ठीक है। अब अगला पॉइंट आते हैं वास्तविक संख्या, रियल नंबर।
आते हैं वास्तविक, वास्तविक संख्या, है ना, वास्तविक संख्या जिसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं रियल नंबर। रियल नंबर हमें किसे कहते हैं? रियल नंबर कहते हैं बच्चे, ध्यान रखोगे, रियल नंबर में आपका परिमेय संख्या भी आता है और अपरिमेय संख्या दोनों आते हैं। जैसे कि रूट टू माइनस फाइव बटा six minus root seven zero five by nine, है ना बच्चे, ये सभी थ्री बाई टू माइनस थ्री, ये सभी परिमेय संख्या है। ऐसी संख्या जिसमें परिमेय और अपरिमेय दोनों आए, मतलब ऐसी संख्या जिसमें रेशनल इरेशनल नंबर दोनों आए, बोथ की चर्चा हो, वैसी संख्या को वास्तविक संख्या या रियल नंबर कहते हैं। रियल नंबर में सभी चीजों की आपका गिनती होगा, टोटली नंबर माइनस नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो या जीरो हो, ये सारी पॉइंट क्या आएंगे, सब रियल नंबर कहलाएंगे, ठीक है, वास्तविक संख्या कहलाएगी। अब आता है धन पूर्णांक, जिसको हम लोग कहते हैं धन पूर्णांक, है ना, जिसको कहते हैं हम लोग पॉजिटिव इंटीजर, है ना बच्चे, पॉजिटिव इंटीजर। पॉजिटिव इंटीजर क्या कहलाता है बच्चे, किसे कहते हैं धन पूर्णांक? धन पूर्णांक कहते हैं वैसी संख्या जो पॉजिटिव हो, वैसी संख्या जो पॉजिटिव हो, नेगेटिव ना हो, सिर्फ पॉजिटिव हो। जैसे, जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, डॉट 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 इन्फिनाइट, लेकिन क्या होगा, पॉजिटिव होगा। क्या होगा, पॉजिटिव होगा। इसमें अदर नेगेटिव आए, जैसे माइनस टू को पूछेगा क्या धन पूर्णांक है, पॉजिटिव इंटीजर है, तो क्या इसमें होगा। क्वेश्चन देखो कैसे पूछता है, पूछता है क्वेश्चन है कि बताइए पॉजिटिव इंटीजर इनमें से कौन है, पॉजिटिव इंटीजर इसमें से कौन है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या आएगा, minus six, minus plus seven, minus four, minus two, है बच्चे। अब क्वेश्चन आएगा बताइए इसमें पॉजिटिव इंटीजर कौन है, तो हम लोग को पता है कि बच्चे पॉजिटिव इंटीजर क्या होगा, माइनस प्लस सेवन। तो यहां सारी जब तक नॉलेज नहीं आएगा तब तक हम लोग नहीं कह सकते, है ना, ये सारी पॉइंट को देखेंगे। अब हम लोग चलते हैं नेगेटिव इंटीजर, जिसको हम लोग कहते हैं ऋण पूर्णांक में। ऋण पूर्णांक हम लोग किसे कहते हैं, तो नेगेटिव इंटीजर, ठीक है। नेगेटिव इंटीजर क्या कहलाता है, नेगेटिव, नेगेटिव इंटीजर कहते हैं वैसी संख्या या वैसा नंबर जो सिर्फ नेगेटिव हो, नेगेटिव मतलब माइनस में हो। जैसे कि, आ, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight, dot dot minus infinite है बच्चे। ये सारी संख्या क्या होगी, तो ऋण पूर्णांक होगी, नेगेटिव इंटीजर होगा। क्लियर है। इसमें क्या होगा, प्लस वाली संख्या नहीं होगी, सिर्फ नेगेटिव वाली होगी, ठीक है बच्चे। अब यहाँ पे जितने भी तरह का पॉइंट था, डिविजलेस था, वो सारे डिफिनेशंस में दिया हूं। अब आगे देखेंगे बच्चे, एक चीज ध्यान रखोगे कि पॉजिटिव इंटीजर को क्वेश्चन आता है, पॉजिटिव इंटीजर को, पॉजिटिव इंटीजर को धन पूर्णांक को प्लस जेड से निरूपित करते हैं या आई प्लस से करते हैं। ध्यान रखोगे ये दोनों चीजों से डिनोटेड करते हैं। ये ध्यान रखोगे, क्वेश्चन पूछा जाता है बताइए जेड प्लस को किससे डिनोटेड करते हैं, निरूपित करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आएगा नेगेटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर मतलब ऋण पूर्णांक, धन पूर्णांक, पूर्णांक संख्या, पूर्ण संख्या, तो क्वेश्चन गड़बड़ा जाइएगा। तो जब तक नहीं आएगा पॉजिटिव इंटीजर को जेड प्लस से या आई प्लस से हम लोग डिनोटेड करते हैं।
अब बच्चे आते हैं यहाँ तक क्लियर हो गया हमारा, जितना तरह का क्वेश्चंस पूछे जाते थे वहां तक। अब आते हैं हम लोग इवेन नंबर और ऑड नंबर। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन हो जाते हैं कि सर इंग्लिश में मतलब सम संख्या और विषम संख्या। बच्चे ध्यान रखोगे सम संख्या और विषम संख्या कैसे पहचानेंगे? तो सम संख्या कहते हैं हम लोग, पता है कि सम संख्या में क्या होता है, दो चार छः, ठीक है, आठ दस डॉट डॉट डॉट, ठीक है बच्चे। इसमें मतलब ऐसी संख्या जो जोड़ा में हो, मतलब दो जोड़ा में कन्वर्ट हो, जैसे दो एक और एक, दो और दो, है ना, तीन और तीन, चार और चार, मतलब दो जोड़ा में। कैसे जानेंगे कि ये इंटीजर है या ये सॉरी इवन है या ऑड है? ऑड में क्या आएगा बच्चे देखेंगे, एक तीन पांच सात नौ ग्यारह तेरह, इसमें देखिए जोड़ा है क्या, इसमें जोड़ा होगा, देखिए तो आधा आधा करना पड़ेगा, है क्या, नहीं ना। इस संख्या को हम क्या कहेंगे बच्चे, तो विषम संख्या कहेंगे, ऑड नंबर कहेंगे। अब पहचानेंगे कैसे, तो देखिए स्पेलिंग में भी लिखा हुआ, हम लोग स्पेलिंग में ही जानेंगे कि इवन और ऑड क्या है, है ना। तो देखिए इवन में कितने अक्षर है, चार अक्षर है, है ना। तो चार अक्षर क्या है, चार है क्या, तो सम संख्या कहलाता है। सम में कितने तक संख्या, दो है, मतलब क्या है, दो जोड़ा है, है ना बच्चे। देखिए जोड़ा है, काटेंगे दो हो गए अलग अलग, लेकिन ऑड में देखिए तीन है, तीन को अलग कर सकते हैं क्या, हाफ हाफ में आएगा। इसमें भी देखिए तीन है, तीन में अलग अलग है, तो ये नहीं कर सकेंगे। देखिए यहां से भी पहचाना जा सकता है सम संख्या और विषम संख्या बच्चे, ठीक है बच्चे। तो I hope आपको समझ आया होगा number system जो पार्ट वन का था बच्चे। अब आपको जो मिलेगा वो डिटेल्स के साथ मिलेगा, क्योंकि देखिए कोई भी टॉपिक को अगर उठाएंगे हम तो इसके सीरियल वाइज को स्टार्ट करेंगे, इसके बाद हम फाइनली तक जाएंगे बच्चे, ठीक है। तो I hope अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा होगा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और कमेंट करके बताएं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहिए। Jai Hind, जय भारत।